आपने नई कंपनी ज्वाइन कर ली, आप बहुत खुश थे, लेकिन जब आप कंपनी में ज्वाइन करने के बाद ज्वाइन करने के बाद जाते हैं तो आपको पता चलता है कि यहाँ का वर्किंग कल्चर, आपके मैनेजर, यहाँ का पॉलिसी, यहाँ का सिस्टम, यहाँ का एनवायरनमेंट बहुत ख़राब है और आप यहाँ रहना नहीं चाहते। आप चाहते हैं कि जल्द से जल्द मैं यहाँ रिजाइन दे के निकल जाऊँ, लेकिन जब आप रिजाइन देते हैं तो पता चलता है कि यहाँ यहाँ दो साल का बॉन्ड था और आपको अगर जॉब छोड़ के जाना है तो आपको दो लाख रुपया देना पड़ेगा। ये बहुत नाइंसाफ़ी है आपके साथ, ये सब नाइंसाफ़ी आपके साथ हुई, आपने बहुत बड़ा मिस्टेक किया। ये सब मिस्टेक से बचने के लिए मैंने ये वीडियो बनाया हूं ताकि आपके साथ ये गलती कभी नहीं हो सके। हेलो दोस्तों, मैं हूं राहुल स्वामी, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे Chemical Engineer Guru ब्लॉग में। आज मेरा वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जो आदमी सोचते हैं कि मैं कंपनी चेंज करना चाहता हूं, आपको नई ऑफर मिली है, आप बहुत खुश हैं कि आपका सैलरी बढ़ गया है, आप नई सिटी में जा रहे हैं, लेकिन आपको जॉब चेंज करने से पहले बहुत सारी बातें का ध्यान रखना पड़ता है, वरना आप बहुत ही पछताते हो। जब आप कंपनी ज्वाइन कर लेते हो तब पता चलता है कि इससे अच्छा मेरा पहला कंपनी था, मैं यहाँ क्यों आया। लेकिन पछताने का आपको मौका नहीं मिलता क्योंकि आपने नई कंपनी ज्वाइन कर ली है। अगर वहाँ पर कोई अगर बॉन्ड साइन किया होगा तब तो आप बुरी तरह फंस गए। फिर भी आप अगर वहाँ छोड़ के जाते हो, दो लाख तीन लाख जितना का बॉन्ड आपने साइन किया हो वो आपको पे करना पड़ेगा। इससे आपका रिज्यूम भी बहुत इम्पैक्ट पड़ेगा, ख़राब पड़ेगा। तो आज का मेरा वीडियो इसी के रिगार्डिंग है। अगर आप कंपनी स्विच करते हैं तो कौन-कौन सी बातों का आपको ध्यान रखना पड़ता है, ये मैंने अपने 12 साल के एक्सपीरियंस में फील किया और फील कर रहा हूं। इसलिए आप इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिए और हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। इसमें सबसे पहले आता है कंपनी का रिव्यू। कंपनी के बारे में आप जानें। जब भी आपको कोई कंपनी का interview आता है तो सबसे पहले आप गूगल में जाके उसके कंपनी के बारे में पढ़िए, कंपनी कैसी है, कितने साल से ये कंपनी है, इसका क्या लोकेशन है, कहाँ कहाँ किस लोकेशन पे ये कंपनी है और कितने एम्प्लॉय हैं, कितना इसका मार्केट वैल्यू है, शेयर प्राइस क्या है, वो सबसे पहले आप जानिए तो ही किसी कंपनी में आप interview दीजिए। अगर आप जॉबलेस हैं तो तो ओके है, फिर भी आप अगर एक्सपीरियंस वाले बंदे हैं तो आप कोई भी कंपनी चेंज करने से पहले उस कंपनी के बारे में पूरी प्रकार से आप उसको पता कर ले। उसमें क्या-क्या पता करना है सबसे पहले देखिए। कंपनी का जो होता है गूगल में जाके आप सर्च करते हैं उस कंपनी का तो उसका पूरा उसके बारे में बायोडाटा दिया रहता है, ये कंपनी कब से है, क्या है, वो सब देखिए। और आपको बाकी उस कंपनी के बारे में जानना है तो आप उस कंपनी में जो काम कर रहे हैं, अगर बाई चांस आपका सिलेक्शन हो जाता है तो उस कंपनी में जो आदमी काम कर रहा है उससे उस कंपनी का फीडबैक लीजिए। फीडबैक में आपको क्या-क्या जानना सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है ये आप समझिए। अगर आप कंपनी उस कंपनी को ज्वाइन करने की सोच रहे हैं तो उस कंपनी का सैलरी ग्रोथ क्या है, इंक्रीमेंट पर ईयर क्या आता है, बोनस दिवाली में मिलता है कि नहीं मिलता है, उस कंपनी में क्या-क्या फैसिलिटी आप प्रोवाइड करती है एम्प्लॉय को, उस कंपनी का वर्किंग कल्चर कैसा है, वर्किंग एनवायरनमेंट कैसा है, जो सीनियर हैं वो कैसे हैं, वहाँ पे कौन से प्लांट हैं, कंटिन्यूअस प्लांट है कि बैच प्लांट है, उस कंपनी में कितने एम्प्लॉय है, जो एम्प्लॉय काम कर रहे हैं कितने साल से कर रहे हैं, ये बेसिक आइडिया थोड़ा आप ले सकते हैं। तो आप पूछिएगा ये कैसे हमें पता चलेगा कि ये कंपनी कैसी है, वर्किंग कल्चर कैसा है, तो आ, इस ये बहुत सिंपल बात है। या तो आप कंपनी के आसपास जाके वहाँ के लोकल लोगों से जो वहाँ पे काम कर रहे हैं, जो या तो आसपास दुकानदार हैं, उससे आप आइडिया ले सकते हैं, या तो सबसे बेस्ट है लिंक्डइन। लिंक्डइन में आप जाइए, उस कंपनी में जो एम्प्लॉय काम कर रहे हैं उससे कनेक्ट होइए, उससे उस कंपनी का फीडबैक लीजिए। या तो ग्लास डोर, जो हर कंपनी का जो है ना ओवरव्यू, जो रिव्यू होता है, वो हर एम्प्लॉय छोड़ने के बाद उस कंपनी का रिव्यू देता है कि मेरी कंपनी ऐसी है, वैसी है, अच्छी है, बुरी है, क्या है, उसका रिव्यू ज़रूर चेक कर लीजिए कंपनी आपको अगर चेंज करना है तो। पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जब भी आपका interview होता है तो आपको अपना job profile क्लियर कर लेना है कि किस job profile के लिए आप interview दे रहे हैं। आपका अगर सिलेक्शन होता है तो आपको किस प्रोफाइल के लिए सिलेक्ट किया जाएगा और सबसे इंपॉर्टेंट आपको किस प्लांट के लिए लिया जा रहा है। अगर आप प्रोडक्शन में हैं तो बैच प्रोसेस के लिए हायर किया जा रहा है या कंटिन्यूअस प्रोसेस के लिए हायर किया जा रहा है, किस लोकेशन के लिए हायर किया जाता है। क्योंकि बहुत सारे लोग अगर जॉब चेंज करते हैं तो ये बहुत बड़ी मिस्टेक है, वो नहीं पूछते हैं, वो लगता है उनको interview दिए, मेरा हो गया, बस ज्वाइन कर लिए। लेकिन मैं आपको अपना लाइव एग्जांपल बताता हूँ। मैंने जो फील किया, मैं पिछले कंपनी में मेरा एक फ्रेंड था, उसका हाइड्रोजिनेशन प्लांट का एक्सपीरियंस था, हाइड्रोजिनेशन प्लांट का एक्सपीरियंस था, उसके ऑफर लेटर में हाइड्रोजिनेशन प्लांट ही लिखा हुआ था। लेकिन जब वो ज्वाइन किया कंपनी तो उसको यूटिलिटी इफ्लुएंट ट्रीटमेंट प्लांट में रख दिया। जब उसने एचआर से आर्गू किया तो उसका कुछ नहीं हुआ। एचआर ऐसा बोलती है कि जहां मुझे रिक्वायरमेंट होगा मैं आपको वहां रखूंगी, लेकिन ऐसा नहीं है। आप एक हाइड्रोजिनेशन प्लांट में काम किए हुए बंदे को पानी के प्लांट में रख दीजिएगा तो आपका आगे का एक्सपीरियंस कैसा हो जाएगा, ख़राब हो जाएगा।
तो ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होता है कि आपको जिस प्रोफाइल के लिए लिया जा रहा है उस प्रोफाइल को पहले interview में आप क्लियर कर लीजिए अपने मैनेजर के साथ जिसके साथ interview हो रहा है, किस प्लांट के लिए है, किस लोकेशन के लिए है, ये सब चीज़ बात पहले क्लियर कर लेना चाहिए। बाद, बाद में नहीं तो क्या होगा, आपको लेगा मैनेजर पोस्ट के लिए, आपको रख देगा शिफ्ट में, आपको लेगा कंटिन्यूस प्लांट के लिए, आपको डाल देगा बैच प्रोसेस में, आपको लेगा प्रोडक्शन में, आपको डाल देगा प्रोजेक्ट में। तो आप वहाँ फिर एडजस्ट नहीं कर पाइएगा, क्योंकि आपको तो ऐसा लगता है कि मुझे प्रोजेक्ट में लिया है तो मैं जनरल, जनरल ड्यूटी में रहूँगा, लेकिन आपको रख दिया प्रोडक्शन में, तो प्रोडक्शन में शिफ्ट ड्यूटी आपको करना पड़ेगा, जो फिर आपको मज़ा नहीं आएगा, तो फिर आपको जॉब चेंज करना पड़ेगा, फिर आप पछताओगे कि मैंने जॉब चेंज क्यों की। तो इसलिए आप interview में ऑफर लेटर में कंफर्म लिख देना, लिखा के ही लीजिए कि भाई साहब मुझे इस प्लांट के लिए आपने हायर किया है तो इस प्लांट में ही ऑफर लेटर में लिखा रहना चाहिए, बाद में आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो ये चीज़ आप पहले क्लियर कर लीजिए, वरना बाद में आप पछताओगे तो फिर आपको पछताने का भी कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि आपने जॉब चेंज कर ली है तो जहाँ रिक्वायरमेंट रहेगा वो आपको उस प्लांट में डाल देगा। तो ये गलती आप भूल के भी नहीं कीजिए, ये सब क्लियरली मेल में आप एचआर से क्लियर लिखवा लीजिए, इस ये प्लांट है, ये प्रोफाइल है आपका, इस प्रोफाइल के लिए आपको हायर कर रहे हैं और इस लोकेशन के लिए। ओके, तीसरा सबसे important point, health policy, term plan. Health policy मतलब इसको बोलते हैं मेडिक्लेम। अगर आप कोई कंपनी ज्वाइन कर रहे हैं तो मेडिकल क्लेम होता है, फैमिली का होता है, कितना लाख का है ये आप पहले क्लियर कर ले। हाँ, जैसे कोई कंपनी फैमिली का ही देती है, फैमिली मतलब आप और आपके बच्चे, फादर मदर नॉट इंक्लूड, तो आप ये धोखा में मत रहिएगा। जैसे बहुत लोगों के साथ ऐसा होता है, वो लोग कंपनी बोलती है कि हेल्थ मेडिक्लेम मेरा कंपनी का फ्री है, मैं कंपनी को एम्प्लॉय को मेडिक्लेम फ्री देती हूँ, ये तो बोल देती है, लेकिन बंदा ये नहीं पूछता है कि फादर मदर इंक्लूड है कि नहीं है। तो कहीं कहीं फादर मदर इंक्लूड रहता है, कहीं कहीं फादर मदर इंक्लूड नहीं रहता है। तो आप कंपनी ज्वाइन करने से पहले उस कंपनी का मेडिकल क्लेम कितना है वो क्लियर कर लीजिए। अगर आपको पता है कि मेरे फादर मदर को प्रॉब्लम है, मेडिक्लेम की रिक्वायरमेंट है और कंपनी आपको नहीं दे रही है, तो आप चाह, चाह सकते हैं तो नहीं ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये दिमाग में रखने का, हेल्थ पॉलिसी है तो कितना लाख का है, कोई कंपनी ढाई लाख का देती है, कोई पाँच लाख का देती है, और रिलायंस तो दस लाख का मेडिक्लेम देती थी, साढ़े चार हज़ार रुपया में मुझे दस लाख का मेडिक्लेम था। आप विश्वास करोगे इस चीज़ का? फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड या थ्री हंड्रेड मेरा सैलरी से डिडक्ट होता था, उसमें मेरा पांचों चारों आदमी और मेरे फादर मदर सबका मेडिक्लेम था दस लाख का। दूसरा मेडिक्लेम में दूसरा आता है टर्म प्लान। अगर आप जॉब कर रहे हो, अगर आपकी कंपनी में डेथ हो जाए या बाहर डेथ हो जाए तो कंपनी आपको कितना देती है आपको पता है? रिलायंस कितना देती है? एक करोड़ का टर्म प्लान था।
तो बाहर से किसी को जरूरत ही नहीं पड़ रहा था लेने का। लेकिन हर कंपनी ऐसा नहीं देती है, किसी किसी का 25 लाख, किसी का 50 लाख, किसी का 30 लाख। तो ये चीज़ भी इंश्योर आपको कर लेने का है कि बाद में आपको टर्म प्लान लेना है या नहीं लेना है, ये आपके सेफ्टी पर्पस से है। तो हेल्थ पॉलिसी बहुत इंपॉर्टेंट रखता है कंपनी ज्वाइन करने से पहले। फोर्थ सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है, जब आपको ऑफर लेटर मिलता है तो ऑफर लेटर को आप एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार अच्छे से थ्रू आउट पढ़िए, क्योंकि उसमें बहुत सारी पॉलिसी लिखी रहती है। चार पेज, पाँच पेज, दस पेज का भी पॉलिसी रहता है। लेकिन बहुत सारे लोग ये मिस्टेक करते हैं कि पॉलिसी नहीं पढ़ते हैं और एक्सेप्ट करके ऑफर लेटर को आगे फॉरवर्ड कर देते हैं कि I accept. बाद में जब वो कंपनी छोड़ना चाहते हैं तो उन्हें पता चलता है कि आपके पॉलिसी में ये सब लिखा हुआ था जो आपको पता ही नहीं था, मेरे साथ धोखा हुआ, बॉन्ड था, ऐसा भी लिखा होगा, तो आप छोड़ नहीं सकती है। उसमें क्या-क्या आपको ध्यान रखना है जो आपको ऑफर लेटर आएगा। ऑफर लेटर में एक आपको ये ध्यान रखना है, कंपनी से क्लियर कर लेना है कि मेरा जो नोटिस पीरियड है, अगर आपके कंपनी का तीन महीना का नोटिस पीरियड है, अगर आप एक महीना में वहाँ से छोड़ रहे हैं तो दो महीना का पैसा आपको वहाँ पे करना पड़ेगा। तो ये पैसा आपको यहाँ मिलेगा या नहीं मिलेगा। हर कंपनी चाहती है कि मुझे बंदा जल्दी मिल जाए, लेकिन वो कंपनी छोड़ देती है तो अच्छी बात है, तो आपको नोटिस पीरियड वहाँ पे करना पड़ेगा। तो ये नोटिस पीरियड का पैसा आपको यहाँ मिलेगा कि नहीं मिलेगा और कितना दिन में मिलेगा, उसके लिए आपको क्या स्लिप चाहिए, ये चीज़ आप पहले क्लियर कर लेने का यहाँ के एचआर से कि ये नोटिस पीरियड है, रिजाइन देने से पहले ये क्लियर कर लेने का। उसके बाद अगर आप वहाँ से दूसरे लोकेशन से अगर चार सौ पाँच सौ किलोमीटर अगर शिफ्ट होते हैं तो शिफ्टिंग का जो पैसा है वो आपको कितना मैक्सिमम मिल सकता है। अगर आप बहुत दूर से शिफ्ट कर रहे हैं अपने सामान को दूसरे लोकेशन से तो आपको एक लाख भी लग सकता है, सत्तर अस्सी हज़ार भी लग सकता है। लेकिन कंपनी बोली कि नहीं भैया मैं आपको चालीस हज़ार रुपया ही मेरा लिमिट है, तो बाकी का पैसा आपके जेब से लग जाएगा। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। ऑफर लेटर अपना एक्सेप्ट करते हैं मतलब फाइनल कंफर्मेशन कि आपको इतने सैलरी में आप एग्री हैं, आपको हमारा सारा पॉलिसी पसंद है। उसके बाद ऑफर लेटर एक्सेप्ट करने से पहले एक बात ज़रूर देख लें कि उसमें कोई बॉन्ड तो नहीं है। बॉन्ड के चक्कर में नहीं पड़ने का, बॉन्ड आपको वो कंपनी फंसा देगी। हाँ, अगर आपको जॉबलेस हैं, आपको जॉब की रिक्वायरमेंट है, नो डाउट आप बॉन्ड लीजिए। हाँ, अगर आपको कोई कंपनी दो साल तीन साल का बॉन्ड बना के देती है, अगर आपको उसके बदला तीन लाख चार लाख रुपया देती है तो तो बेनिफिट है। रिलायंस में तो ज्वाइनिंग बोनस इसे बोलते हैं। रिलायंस देती है कि अगर आप दो लाख ढाई लाख ज्वाइनिंग बोनस दो लाख रुपया देगी, तीन साल तक आप काम कीजिए, आपका दो लाख रुपया आपका हुआ, तो वो बेनिफिट है अगर आपको पैसे की रिक्वायरमेंट है तो।
अदरवाइज जो भी कंपनी अगर बॉन्ड बनाती है तो मेरा सजेशन यही रहेगा, उस कंपनी को लात मारिए और ऐसी कंपनी को कभी ज्वाइन मत कीजिए। हाँ, अगर आपको बेनिफिट हो रहा है तो नो डाउट कोई दिक्कत नहीं है। जैसे रिलायंस दो लाख तीन लाख चार लाख देती है, पैसे की रिक्वायरमेंट है तो नो डाउट आप ज्वाइन कीजिए, ये अच्छी बात है। लेकिन मेरा सजेशन नहीं रहेगा किसी भी कंपनी में अगर आप बॉन्ड के साथ काम करते हैं, मतलब वो आपको एक आपको गर्दन में फंदा बांध के, जंजीर बांध के काम कराना चाहती है, जो मुझे अच्छा नहीं लगता है। वी आर इंडिपेंडेंट और कोई कंपनी आपके इंडिपेंडेंट को छीन नहीं सकती है। जब आपको पसंद नहीं आए तो आप कंपनी छोड़ सकते हैं, ये सिंपल सी बात है। ये बॉन्ड की बात हुई थी, ये कभी साइन नहीं करने का। फिर भी अगर आप बॉन्ड साइन करते हैं तो ये ज़रूर देख ले कि ये बॉन्ड कितने साल के लिए है। अगर उससे पहले अगर मैं छोड़ के जाता हूँ तो मुझे कंपनी को कितना पैसा पे कर सकती है, इसके लिए प्रिपेयर रहिएगा। दूसरा, बहुत सारी कंपनी का ये लॉ रहता है, अगर आप कंपनी चेंज किए हैं तो आपको शिफ्टिंग का पैसा मिलता है, नोटिस पीरियड का पैसा मिलता है। लेकिन जब आप छोड़ के जाते हैं तो उस कंपनी का रहता है कि एक साल से पहले अगर छोड़ के जाइएगा तो वो सारा पैसा, शिफ्टिंग का पैसा, नोटिस पीरियड का पैसा आपको पे करना रहता है। तो इस बातों का थोड़ा आप ध्यान ज़रूर रखने का, ताकि उससे पहले आप रिजाइन नहीं दें। और एक और आता है लीव पॉलिसी, कि उस कंपनी में कितने लीव मिलती है, ये भी एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है कि हर कंपनी में, मैक्सिमम कंपनी में 21 पीएल मिलता है, 10 सिक लीव मिलता है, 10 कैजुअल लीव मिलता है। तो ये चीज़ ध्यान रखने का कि ये कितने लीव है। और इंडिपेंडेंस डे का जो एनुअल जो लीव होता है, होली दिवाली, ये सब कंपनी में रहता है, ये कहीं कहीं नहीं रहता, वो अलग बात है। उसके बाद हर कंपनी में एक ऐसा भी लीव होता है, अगर आप जॉब नहीं कर सकते हो, दो महीना अगर बीमार पड़ गए, ऐसा कुछ कंडीशन आ गया, तो आपको जैसे मेरी कंपनी 60 डे आपको रिलैक्स देती है, 16 डे आपको पैसा देगी, सैलरी देगी कि आप फिट होके, अगर कोई आदमी बीमार पड़ गया या पैर टूट गया, दो महीना नहीं आ सकता है, तो आपको सैलरी मिलेगी। रिलायंस में भी ये बेनिफिट था, आपको सैलरी दो महीना ढाई महीना ऐसा कुछ था, आपको सैलरी आते रहेगी। तो ये सब चीज़ के बारे में आप ज़रूर जान लें। लास्ट में मैं आपको ये वीडियो कंप्लीट होने से पहले एक चीज़ बता देना चाहता हूँ। जब आप फाइनल कोई कंपनी आपने सोच लिया कि मुझे ज्वाइन करना है, तो रिजाइन देने से पहले कुछ सबसे इम्पोर्टेंट बात वो आप ज़रूर पता कर ले उस कंपनी के बारे में कि जिस लोकेशन पे जा रहे हैं वहाँ कितना आपको खर्चा होगा, वहाँ रहने का क्या है, स्कूलिंग क्या है, वहाँ पर कंपनी कितना डिस्टेंस पर है, आप सरवाइव कर पाओगे कि नहीं कर पाओगे। जैसे पिछले रिलायंस में मैं था, वहाँ पे स्कूलिंग बहुत कम पैसा, ना के बराबर पैसा था, रहने का बहुत कम पैसा लगता था, बिजली बिल बहुत कम पैसा लगता था, और यहाँ यहाँ मेरा सब चीज़ डबल हो गया।
तो जितना सैलरी आपका मेरा बढ़ा वहाँ से यहाँ, उससे ज़्यादा मेरा खर्चा यहाँ पर बढ़ गया। तो ये गलती आप नहीं करें। अगर आप अच्छे जगह पर अगर सेटल लाइफ जी रहे हैं, थोड़ा पैसा अगर आपको कम मिल रहा है, लेकिन आपकी फैमिली, आपका सैलरी वहाँ कम भी है, लेकिन ये सब सुविधा है, तो आप कंपनी चेंज नहीं करें। ये मेरा पर्सनल सजेशन है आप लोगों को। और फाइनली जब रिजाइन देते हैं उससे पहले उस कंपनी का रिव्यू ज़रूर जान ले, उस कंपनी में जो काम करते हैं ना उससे आप थोड़ा आइडिया ले ले भाई साहब, वरना बहुत पछताओगे। मेरे बहुत सारे फ्रेंड पछता रहे हैं कि इससे अच्छा मेरा पिछला कंपनी था, वहाँ कितना सुकून था, यहाँ पर आके न यहाँ के मैनेजर अच्छे हैं, न यहाँ के वर्किंग कल्चर अच्छा है, न यहाँ पे सैलरी ग्रोथ है, ये सब नहीं है। तो ये सब पछताना नहीं है आपको। मेरा वीडियो का बनाने का मकसद यही है, मैं नहीं पछता रहा हूँ, मैंने यहाँ पे सब कुछ सोच समझ के कंपनी ज्वाइन किया। ठीक है सैलरी थोड़ा कम है, लेकिन कोई बात नहीं, सैलरी ग्रोथ होगा, धीरे धीरे सैलरी बढ़ेगा। लेकिन आप ये गलती भूल के भी नहीं करें, आप कंपनी के बारे में पता ज़रूर कर ले, उसका क्या और आपको किस प्लांट में डाला जा रहा है और कंपनी में आपका job profile क्या है, आपके साथ जो काम कर रहे हैं वहाँ का वर्किंग कल्चर, वहाँ का इंक्रीमेंट पर ईयर इंक्रीमेंट कितना आता है, वहाँ ग्रोथ कैसा है, आपका प्रमोशन कितने साल के बाद होगा, होगा भी नहीं होगा, दिवाली में बोनस मिलेगा कि नहीं मिलेगा, आपको कितने लीव मिलते हैं, लीव का तो कोई इशू नहीं है, मैन पावर का तो उस कंपनी में इशू नहीं है। तो ये सब थोड़ा आइडिया आप ज़रूर ले लीजिए। वहाँ के लोकल जो काम कर रहे हैं, लिंक्डइन पर आप थोड़ा कनेक्ट होकर किसी से भी थोड़ा आप इतना इंक्वायरी कर लीजिएगा तो आपको पछताने का मौका नहीं मिलेगा। चलिए, मैंने इस वीडियो में बहुत सारी बातें आपसे शेयर की। अगर आपको जॉब चेंज करना है तो उससे पहले किन किन बातों का आपको ध्यान रखना है। तो देखिए, जॉब चेंज करना आसान है, लेकिन उस जगह पे जाके सेटल होना ना बहुत मुश्किल है, समझे ना, क्योंकि बाद में आपको पछताना पड़ सकता है कि वहाँ बेटर था, वहाँ मैनेजर अच्छे थे, मैं सेटल लाइफ जी रहा था। ऐसा आप गलती ना करें। अगर आपको अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल रही है, कंपनी अच्छी है, ठीक है, लेकिन देखिए कंपनी पे मत जाइए, वहाँ थोड़ा पता ज़रूर कर लीजिए क्या है क्या नहीं है, वर्किंग इन्वायरमेंट, वर्किंग कल्चर, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आदमी दो तीन चीज़ के लिए ही काम करता है, एक सैलरी के लिए, एक फैमिली के साथ टाइम दे सके, दूसरा आपका कंपनी का कल्चर अच्छा हो, तीसरा अगर ये तीन में से दो, दो भी चीज़, एक चीज़ भी अगर आपको अगर सेटिस्फाई नहीं करेगी तो उस कंपनी को ज्वाइन करने का आपको कोई मतलब नहीं है। ऐसी कंपनी ज्वाइन नहीं कर ले जहां पर आपको खुद के लिए टाइम नहीं है, फैमिली को टाइम नहीं दे पाए। दूसरा, आपको पैसा ही मिल रहा है लेकिन आप फैमिली पे स्पेंड नहीं कर पा रहे हैं, तो ऐसी कंपनी भी ज्वाइन नहीं करने का। ऐसा वर्किंग कल्चर जहां पर डेली आप टेंशन होके आए कि आज क्या होगा प्लांट में मुझे पता नहीं, कि घर आके भी आपको टॉर्चर किया जाए, ऐसी कंपनी का रिव्यू आप ज़रूर चेक कर ले। जो जो एम्प्लॉय छोड़ के जाते हैं ना, तो वो कंपनी का रिव्यू अगर उसको पसंद नहीं ना, ज़रूर डाल देते हैं। मैं भी चेक किया हूँ, बहुत सारी कंपनी का लोग अच्छा से उसका बैंड बजा के जाते हैं, जब लिख के जाते हैं रिव्यू, तो रिव्यू ज़रूर चेक कर लीजिए, तो आपको बहुत अच्छे से आइडिया लग जाएगी उस कंपनी के बारे में। तो ये सब चीज़ के बारे में ध्यान रखिए और मैं हमारा वीडियो देखिए, हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर भी कोई डाउट है, जितना मुझे पता होगा, मैं भी प्रोफेशनली जॉब करता हूँ, मैं भी समझता हूँ कि हर इंडस्ट्री में ऐसा रहता है, सब आदमी सैलरी के लिए जॉब चेंज करते हैं, किसी को जॉब चेंज करना है सैलरी के लिए, किसी को प्रमोशन के लिए, बहुत सारी बातें हैं, तो ये सब चलती रहती है। अगर फिर भी हमारा वीडियो देखिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।